फिल्म गली बॉय को लेकर रणवीर सिंह की एक्टिंग की हर जगह तारीफ हुई थी। फिल्म में जिस तरह से रणवीर सिंह ने एक रैपर का किरदार निभाया था, उसे देखकर लग रहा था कि मानो कि वो कोई प्रोफेशनल रैपर ही हो। अब ये कहना जरा भी गलत नहीं होगा कि रणवीर सिंह की यही खासियत है कि वो अपने किरदार में पूरी तरह से डूब जाते हैं। Screen हो या real life, busy schedule के बाद भी रणवीर सिंह हमेशा energetic ही नजर आते हैं। वहीं हाल ही में रणवीर की lady love यानी उनकी पत्नी दीपिका पादुकोण ने उनकी इस high energy के राज से पर्दा हटाया है। दीपिका पादुकोण ने बताया कि कैसे रणवीर सिंह घर पर अलग और काम पर बिल्कुल अलग होते हैं। इस दौरान दीपिका ने रणवीर के इस हाई एनर्जी के बारे में बात करते हुए बताया कि वो ब्रेकफास्ट में रणवीर सिंह को क्या-क्या खिलाती हैं। दीपिका पादुकोण ने कहा कि रणवीर सिंह काम के दौरान बेहद गंभीर और शांत हो जाते हैं, लेकिन उनका एक बचपना वाला रूप भी है, एक भावनात्मक पहलू भी है जिसे उन्होंने देखा है। दीपिका पादुकोण ने आगे कहा कि हर पत्नी की तरह वो भी अपने पति रणवीर सिंह को सुबह नाश्ता खिलाकर भेजती हैं। दीपिका ने बताया कि वो रणवीर सिंह को ब्रेकफास्ट में बादाम और नारियल पानी देती हैं। अब दीपिका के जवाब से साफ हो गया है कि रणवीर सिंह का ब्रेकफास्ट ही उनकी हाई एनर्जी का राज है। वहीं दोनों के वर्क फ्रंट की बात करें तो रणवीर सिंह इन दिनों धर्मशाला में अपनी अपकमिंग फिल्म 83 की शूटिंग में बिजी हैं, तो वहीं दीपिका पादुकोण अपनी मच अवेटेड फिल्म chapak की शूटिंग में बिजी हैं। Video desk, amarujala.com।